हाई दोस्टो मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हुँ आप लोग जो रोज रोटी खाते हो तो किस आटे की खाना पसंद करते हो नीचे कमेंट जरूर करना मेरे खयाल से आप लोग गेहू की रोटी खाना पसंद करते होगे क्यूँ मैंने सही कहा न तो क्या आपको पता है कि गेहू का प्लांट कैसा होता है और जो आप ओ गरम गरम रोटिया खाते हो वहां तक की प्रोसेस तो ये सब आपको पता होगा फिर भी इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि मैं कुछ अलग तरीके से आपको दिखाने वाला हूँ ये जो आप देख रहे हो यही गेहू का खेत है केसा हरा भरा खेत है बहुत अच्छा मेसूस होता है येसे खेत में जैसे ये गेहू के पवदे हमसे कुछ बाते कर रहे हो आगे हम देखने वाले हैं कि ये पकने के बाद केसा होता है ये देखो वही गेहू है इसमें अच्छे से दाने हो आए है जैसे की दिख रहे है थोड़े सुक गए है और इन पोदों में बहुत बड़े बड़े दाने लग रहे है इसके बाद ये tookड़ा और जादा पक जाता है और फिर इसका पूरा प्लांट सुक जाता है उनमें दाने पूरी तरह से आ जाते है गेहु जब पक जाता है तब यह यह सा देखता है और यह कटाई के लिए तैयर हो जाता है कई किसानों के बड़े बड़े खेत होते है तो वह ऐसी बड़ी बड़ी मशीने यूज करते है कटाई के बाद इसे एसे रखते है और फिर इस मशीन में डालकर इसे दाने निकलते है फिर गेहू को मशीन में पिस्वा कर उसका आटा निकालकर लाया जाता है तो कैसा लगाए आपको वीडियो निचे कमेंट कीजे वीडियो को लाइक और शेर करो और अगर आपने हमारे इस चाइनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर दो अभी किवकी में आगे अच्छे अच्छे वीडियो दिखाने वाला हूँ थैंक्स फोर वाचिंग सी यू इन दे नेक्स वीडियो